हेलो गाइज नमस्कार परनाम मैं सनोज पिंटर दर्भंगा बिहार से देखिए एपेक्स डस्ट प्रूफ हैं बाहर के लिए मैं कलर बनाऊंगा इसको पहले खोल लूँगा दबा को खोल लूँगा खोलने के बाद 20 लिटर कलर में 10 लिटर कम सकम पानी मिलाएंगे देखिए दस लिटर पानी देदेंगे पिर दूसरा डबा खोल लेंगे इसमें अभी एक लिटर कम पानी है एक लिटर बाद में देंगे एस्टीनर के साथ अभी 19 लिटर पानी दे दिये है 40 लिटर है 20 लिटर अभी पानी डाल दिये है देखिए 19 लिटर पानी डाल दिये है एक लिटर फिर बाद में देंगे एस्टीनर के साथ अब देखिए धकन पूरा खोल लेंगे ये कलर बनाएंगे क्रीम कलर डार्क है देखिए यलो अक्साइड एस्टीनर और फास्ट यलो से बनेगा 40 लिटर में एक कीलो यलो अक्साइड और 300 गराम फास्ट यलो से नर मिक्सिन करेंगे और ये 40 लिटर कलर हमारा बन के त्यार हो जाएगा इस मालिक को मैंने 12 साल पहले काम किया हूँ और यही कलर था और बोला सेम यही कलर लगाओ इसलिए मैं वही सेम कलर बना रहा हूँ यह देखिए इससे पहले उस साइड में काम किया था तीन मंजिल पे तो दो बाल्टिन बनाया था उसमें इतना बच गया भी फिर दो बाल्टिन बना रहा हूँ अइसा ही सेम बनेगा देखते रहिए क्योंकि यह श्टिनर जमा हुआ रहता है नया भी लिए तो भी जमा हुआ था अब देखिए मसीन से हम इसको अच्छा तरीका से मिक्सिन कर लेंगे अब इसको अच्छा तरीका से मिक्सिन कर लेंगे 20 लिटर कलर में 10 लिटर पानी कम से कम लगेगा 20 में 10 देदीजिए चलेगा वाल पुत्ति में 8 लिटर पानी लगता है वाल पुत्ति वाला की जो काम रहता है उसमें कलर आप लगाईएगा तो थोड़ा मोटा रहता है आठ से नो लीटर तक पानी दिनगे उसमें और वीडला वाइट में विदाउट पुट्टी का रहेगा वाल तो बीस में दस पानी लगेगा देखिए ये बनके हमारा कलर सब सेम हो गया दिखते रहें दोनों कलर को हम उठा के दिखलाएंगे दोनों कलर कैसा है लास्ट में हम हमारा कलर किस तरह मिलाना चाहिए सबस्पस्ट हमारा वीडियो में दिखाना है देखिए अब इसको हम सब को हेरा फेरी कर देंगे हमारा कलर सेम रहेगा कुछ कहीं का गरबर नहीं रहेगा कि अच्छा तरीका से इसको मिक्सिन कर लेंगे अच्छा तरीका से इसको मिक्सिन कर लेंगे देखिए यह जितना मिलेगा उतना अच्छा है इसलिए इसको अच्छा तरीका से मिक्सिन करना रहता है जितना हमारा मिलेगा उतना अच्छा कलर रहता है इसलिए सब को हैरा फिरी कर देंगे दस बार अब देखिए दोनों कलर ओ बारटी न यह बारटी देखिए सेम टू सेम कलर बन गया अब जूला बला काम देखिए